नमस्कार, स्वागत है आप सबका Baby Care Family पर। आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे कि जो बेबी बॉय होते हैं इनके private part ko kaise open किया जाता है, यानी इनकी जो private part होते हैं इनको कैसे खोला जाता है।
baby boy के private part को ओपन करने से पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे जब आप अपने baby boy के private part को टच करते हैं तो उससे पहले आपके हाथ बिल्कुल क्लीन होने चाहिए, एकदम साफ़ होने चाहिए। दूसरी चीज़, जब भी आप अपने baby boy का private part open करने की कोशिश करेंगे तो आपको बिल्कुल भी जल्दी नहीं करना है, आपको आराम से ही वो काम करना है। तीसरी ज़रूरी चीज़, जब भी आप baby boy का जो private part है उसे ओपन करने की कोशिश करेंगे तो आपको अपने हाथों का जो दबाव है उसको तेज़ नहीं करना है, बिल्कुल हल्के हाथ से ही अपने baby boy का जो private part है उसको टच करना है। अगर आपके हाथ का दबाव थोड़ा सा भी तेज़ हुआ तो बेबी का जो private part है वहाँ से ब्लड आना भी शुरू हो जाएगा। नेक्स्ट चीज़, जब भी आप अपने baby boy का डायपर चेंज करते हैं या पजामा चेंज करते हैं तो उसके बाद भी आपको अपने baby boy के private part को क्लीन करना चाहिए हल्के गुनगुने पानी से। इसके लिए आपको गुनगुना पानी नहीं, हल्का गुनगुना पानी यूज़ करना है baby boy का जो private part है उसे क्लीन करने के लिए।
baby boy का जो private part होता है इसमें दो लेयर्स होती हैं, दो स्किन होती हैं, एक होती है ब्राउन स्किन और एक होती है पिंक स्किन। जो ब्राउन स्किन होती है उसे फॉर स्किन कहा जाता है। तो जो baby boy की ब्राउन स्किन होती है उस पर कभी भी आपका ज़ोर से प्रेशर नहीं होना चाहिए, चाहे आप उसकी मसाज कर रहे हो या बेबी को नहला रहे हो। तो इन दोनों कंडीशन पे आपको ध्यान रखना हो कि जो बेबी का private part है उस पर जो पानी भी आप यूज़ करते हैं नहाते हुए वो भी गुनगुने पानी से थोड़ा सा कम गुनगुना होना चाहिए। जो baby boy का private part होता है आप किस एज तक ओपन कर सकते हैं, इसकी सही एज होती है ज़ीरो मंथ से लेके तीन साल तक की। तीन साल से जो बड़े बच्चे हैं इनकी जो private part है उसे घर पे खोल पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। इसके बाद आपको डॉक्टर के पास जाके इसको ऑपरेट कराना होगा। तो चलिए बात करते हैं कि इसको आप किन तरीक़ों से घर पे खोल सकते हैं। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आइए अपनी वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। baby boy की जो private part है उसे घर पर खोलने का सबसे पहला तरीका क्या होता है, जो baby boy का private part वो हमेशा क्लीन होना चाहिए। उसके लिए आपको क्या करना होगा, जब भी baby boy यूरिन पास करता है यानी शू करता है तो आपको गुनगुने पानी की हेल्प से उसे क्लीन करना होगा। वो गुनगुना पानी गुनगुने पानी से भी हल्का गुनगुना होना चाहिए। उस पानी से आपको baby boy का जो private part है उसको क्लीन करना होगा, क्योंकि अगर आप इस चीज़ को क्लीन नहीं करेंगे तो वहाँ पे गंदगी जम जाएगी और जिस वजह से आगे चल के प्रॉब्लम हो सकती है। और जब भी आप क्लीन करें तो जो baby boy की बाहर की स्किन होती है यानी कि फॉर स्किन, उसको आप कभी भी ज़ोर से मत खींचिएगा, क्योंकि वो जो स्किन होती है बहुत सेंसिटिव होती है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है। अगर आपने उस पर थोड़ा सा भी ज़्यादा दबाव दे दिया तो उसमें से ब्लड आना शुरू हो जाएगा, उसमें से खून आना शुरू हो जाएगा। क्लीन करने के बाद हमेशा आपको अपने baby boy का जो private part है उसके ऊपर जो सरसों का तेल होता है उसकी एक से दो बूंदें ज़रूर डालनी है।
दूसरा तरीका, दूसरे तरीके में आपको एक चीज़ करनी है, जो सरसों का तेल होता है उसकी कुछ बूंदें जो बेबी बॉय का प्राइवेट पार्ट है उसके ऊपर गिरानी है। जब आप उसके ऊपर गिराएं तो बेबी बॉय का जो प्राइवेट पार्ट है उसको हल्के हाथों से, बिल्कुल हल्के हाथों से और बिल्कुल आराम आराम से आप उसको हल्के से ऊपर और नीचे कीजिए। ज़्यादा ज़ोर से मत कीजिए वरना उसमें ब्लड भी आ सकता है। तो आप जब करेंगे तो उसको बहुत हल्के हल्के से कीजिएगा और बहुत आराम से कीजिएगा। तीसरी चीज़, जब आप सरसों के तेल को अपने बेबी बॉय की टिप पे गिराएंगे प्राइवेट पार्ट की, तो उसको हल्के से नीचे और ऊपर करने के साथ ही आपको उसके ऊपर हल्की सी फूंक भी मारनी चाहिए। उसके ऊपर फूंक मारिएगा अच्छे से और हल्के से ऊपर और नीचे कीजिएगा। ये चीज़ आपको बहुत हल्के से करनी है। चौथा तरीका, जब भी आप बेबी बॉय को नहलाते हैं तो उस वक्त आपको क्या करना है, गुनगुने पानी से भी हल्का गुनगुना पानी जग में रखना है और बेबी बॉय का जो प्राइवेट पार्ट होता है उसके ऊपर हल्के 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 गिरानी है, एक धार जैसी। वो धार जैसी उसके ऊपर गिरनी चाहिए। उसके बाद आपको क्या करना है, हल्के हल्के से ऊपर और नीचे करना है, उसमें भी आपको ज़ोर नहीं लगाना है। आशा करते हैं हमारी ये वीडियो से आपको हेल्प मिली होगी। तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए जिससे उनकी भी हेल्प हो सके। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। हमारी वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सबका धन्यवाद। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा।